कुरुंतियों के नाम पौलुस प्रेरित की दूसरी पत्री छटवा अध्याए और हम जो उसके सहकर्मी हैं यह भी समझाते हैं कि परमेश्वर का अनुग्रह जो तुम पर हुआ व्यर्थ न रहने दो, क्योंकि वह तो कहता है कि अपनी प्रसनता के समय मैंने तेरी सुन ली औ और उद्धार के दिन मैंने तेरी सहायता की, देखो अभी वह प्रसनता का समय हैं, देखो अभी वह उद्धार का दिन हैं, हम किसी बात में ठोकर खाने का कोई भी अवसर नहीं देते कि हमारी सेवा पर कोई दोश न आए, परंतु हर बात से परमेश्वर के सेवकों की परिश्रम से, जागते रहने से, उपुवास करने से, पवित्रता से, ज्यान से, धीरत से, कृपालता से, पवित्रात्मा से, सच्चे प्रेम से, सत्य के वचन से, परमेश्वर की सामर्थ से, धारमिक्ता के हत्यारों से, जो दाहिने बाएं हैं, आदर और निरादर से, दु प्रेदिपी भर्माने वालों के ऐसे मालूम होते हैं, तो भी सच्चे हैं, अंजानों के सद्रश्य हैं, तो भी प्रसिद्ध हैं, मरते हुओं के ऐसे हैं और देखो जीवित हैं, मार खाने वालों के सद्रश्य हैं, परंतु प्राण से मारे नहीं जाते, शोक करने वाले के समान हैं, परंतु सरवदा आनंद करते हैं, कंगालों के ऐसे हैं, परंतु बहुतों को धन्वान बना देते हैं, ऐसे हैं जैसे हमारे पास कुछ नहीं, तो भी सब कुछ रखते हैं. हे कुरुंतियों, हमने खुल कर तुम से बातें की हैं, हमारा हिर्दय तुम्हारी और खुला हुआ है, तुम्हारे लिए हमारे मन में कुछ सकेती नहीं, पर तुम्हारे ही मनों में सकेती है, पर अपने लड़के बाले जान कर तुम से कहता हूं, कि तुम भी उसके बदले में अपना हिर्दे खोल दो, अविश्वासियों के साथ असमान जुए में न जुतो, क्योंकि धर्मिक्ता और अधर्म का क्या मेल जोल, या जोती और अंधकार की क्या संगती, और मसी का बल्याल के साथ क्या लगाओ, या विश्वासि के साथ अविश्वासि का क्या नाता, और परमेश्वर के मंदिर का क्या संबंध है क्योंकि हम तो जीवते परमेश्वर के मंदिर हैं जैसा परमेश्वर ने कहा है कि मैं उनमें बसूंगा और उनमें चला फिरा करूंगा और मैं उनका परमेश्वर हूंगा और वे मेरे लोग होंगे इसलिए प्रभु कहता है कि उनके बीच में से निकलो और अलग रहो और अशुद्ध वस्तु को मत शुओ तो मैं तुम्हें ग्रहन करूँगा और तुम्हारा पिता हूँगा और तुम मेरे बेटे और बेटियां होगे। यह सरशक्तिमान प्रभु परमेश्वर का वचन है।